भावेश कुमार शांतिलाल पटेल, क्या गीता कृष्ण ने नहीं लिखी? अब इस सवाल का जवाब देना बड़ा मुश्किल है। गीता कृष्ण ने लिखी ऐसा कहीं कहा नहीं गया। गीता ये कृष्ण ने अर्जुन को कही ऐसा कहा गया और ये महाभारत का हिस्सा भी माना जाता है। महाभारत तो व्यास ने लिखा। अब इसका क्या मतलब हम निकाले, वो निकाल सकते हैं। अब उसमें भी अलग-अलग धारणाएँ हैं कि महाभारत पहले व्यास ने लिखा और बाद में महाभारत वैसे के वैसे घटा, ये भी कहा जाता है। अब ये संभव है कि नहीं, इसके बारे में भी आप सोचिए। ऐसा कई ग्रंथों के बारे में कहा जाता है, धार्मिक ग्रंथों के बारे में। धार्मिक ग्रंथ की महत्ता बढ़ाने के लिए उसके आगे पीछे इस ढंग की बातें फैलाई जाती है और ये लिखित फॉर्म में भी फैलाई जाती है। लेकिन कहाँ गया, भगवान कृष्ण ने गीता कही, भगवान कृष्ण भगवान थे या अच्छे इंसान थे, इन सब बहस में पड़ने की आवश्यकता नहीं। गीता ही में जो उपलब्ध है वो तत्व ज्ञान उपलब्ध है, उसको हम पढ़ सकते हैं, उसके बारे में समझ सकते हैं। उसमें बहुत महत्व की साइकोलॉजिकल चीज़ें कही गई है, फिलोसॉफिकल चीज़ें कही गई है, उसकी महत्ता हम समझ सकते हैं। कुछ थोड़ी ऐसी भी चीज़ें हैं कि जिसके कारण हमारे अंधविश्वास बढ़ सकते हैं, जैसे कि कर्ता करविता मैं ही हूँ, निमित्त मात्र तू है, तो इसमें तो मेरे हाथ में करने लायक कुछ बचा ही नहीं है, सब कुछ करने वाला ईश्वर है। अपना कर्म करते जा, फल की अपेक्षा मत रख। ये बहुत अच्छा साइकोलॉजिकल तत्व ज्ञान है कि मेरा कर्तव्य मैं करते जाऊं, करने का ही मैं अपने जीवन में आनंद लूं, चाहे उसका मुझे फल कुछ भी मिले। ये बहुत अच्छी बात है साइकोलॉजिकली और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए, दोनों के लिए बहुत अच्छी बात है। लेकिन कर्ता करविता मैं ही हूं, तू केवल निमित्त मात्र है, इसमें से मेरा व्यक्तित्व कैसे बनेगा कि मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, सब कुछ भगवान के ही हाथ में है, वही मुझसे करवाता है, जो भी करवाता है वही करवाता है। तो इसी के साथ में तो सभी, चाहे विवेकानंद जी हो, चाहे सावरकर हो, चाहे आगरकर हो, चाहे प्रबोधनकार ठाकरे हो, चाहे अंबेडकर जी हो, चाहे फुले हो, सभी समाज सुधारकों को इसके साथ में लड़ाई लड़नी पड़ी।
ये जो हमारी नसीब की कल्पना है कि हमारे नसीब में होता है उसी के अनुसार होता है, तो ऐसी भी कुछ बातें उसमें है। तो जो तत्वज्ञान की अच्छी बातें हैं, मानव जाति के लिए हितकारक है, साइकोलॉजिकल बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं, उसकी हमने तारीफ करना सीखना चाहिए, उसको स्वीकारना सीखना चाहिए। और उसमें कुछ चंद बातें हैं जो हमारे अंधविश्वास को बढ़ावा दे सकते हैं, हमारे नसीब की कल्पना का फाउंडेशन बन सकता है, उन चीज़ों को हमने नकारना चाहिए। इस ढंग से हम देखेंगे तो मुझे लगता है ज़्यादा अच्छा होगा। वो किसने लिखा है किसने नहीं लिखा है, इसके प्रमाण में जाओगे तो बड़ी दिक्कत है, क्योंकि हमारे यहाँ सब चीज़ें अपौरुषेय मानी जाती है। कम से कम महाभारत तो किसी ने लिखा, ये कहा गया, कितनी अच्छी बात है। वेद किसने लिखे तो वेद तो अपौरुषेय है। महाभारत लिखा है, रामायण लिखा है, कम से कम उनके लेखक के नाम तो हमको पता है, इतनी तो कम से कम अच्छी बात है। तो उन चीज़ों के विस्तार में न जाकर उसका जो महत्ता है, महत्व है, उसको हमने महत्व देना चाहिए। मैं विनोबा जी को मैंने बहुत नज़दीक से देखा है, उनके साथ में काफ़ी मैं रहा हूँ, बचपन से रहा हूँ। मेरे पिताजी उनके सेक्रेटरी थे। मैं उनको बहुत मानता हूँ, बहुत बड़ा सामाजिक कार्यकर्ता, बहुत बड़े सामाजिक नेता मैं उनको मानता हूँ। जिस भारत में हमारी जो खेत की बॉर्डर होती है वो एक इंच इधर उधर हुई इसलिए दो भाई आपस में एक दूसरे को मार डालते हैं, या फिर पड़ोस वाला जो खेती वाला होता है वो एक दूसरे को मार डालता है। उसी देश में इस इंसान ने तेरह साल घूम घूम कर पचास लाख एकड़ जमीन भूदान में प्राप्त की। इतना बड़ा काम किया, शायद दुनिया में इतना बड़ा काम आज तक किसी ने नहीं किया। ये पचास लाख एकड़ जमीन में से काफ़ी जमीन लोगों में बांटी गई, फिर सरकार के नियमों के कारण काफ़ी नहीं भी बांटी गई, उसमें गड़बड़ियाँ भी हुई, कुछ लोगों ने हड़प भी ली, लेकिन पचास एकड़ जमीन उन्होंने दान में प्राप्त की। उनका आह्वान रहता था, आपको कितने बेटे हैं? दो बेटे हैं तो मैं तीसरा आपका बेटा हूँ, मुझे मेरा हिस्सा दीजिए। और लोग इतनी बड़ी जमीन उनको दे देते। ऐसी बातें होते आई है, इतनी बड़ी बड़ी बातें होते आई। ये जो सामर्थ्य रहा है, इतना बड़ा काम जो किया है विनोबा जी ने, फिर उन्होंने ग्रामदान की कल्पना भी रखी, बहुत बड़ी सर्वोदय मूवमेंट रही है। लेकिन वो क्या कहते थे मालूम है? वो हमेशा कहते थे कि मैं जाने के बाद में एक ही चीज बचेगी, वो यानी गीताई। क्योंकि संस्कृत गीताई का, संस्कृत गीताई का उन्होंने मराठी में भाषांतर किया था, उसको गीताई कहते हैं, जो मेरे घर में बचपन से हम उसका एक एक अध्याय रोज शाम की प्रार्थना में करते थे, वो गीता ही उनके जीवन की सबसे बड़ी बात है, वैसा वो कहते हैं। और मुझे अभी भी लगता है कि उन्होंने इतना बड़ा बड़ा काम अपने जीवन में किया है, उसको उन्होंने महत्व नहीं दिया है। और सबसे ज़्यादा महत्व किस बात को दिया? तो इस बात को दिया कि गीता ही उनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन। लेकिन विनोबा जैसे व्यक्ति को भी गीता ही इतनी महत्व की लगती है, जबकि उन्होंने इतना बड़ा काम समाज के लिए किया है। लोकमान्य तिलक ने गीता ही पर एक टीका लिखी है, वो भी बहुत बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन माना जाता है। तो गीताई ने काफ़ी लोगों को दुनिया में प्रभावित किया है। उसका तत्व ज्ञान, उसका साइकोलॉजिकल ज्ञान, उसको हमने महत्व देना सीखना चाहिए। वो किसने लिखी, किसने नहीं लिखी, ये मानने के चक्कर से हम बाहर आ जाए। भगवान कृष्ण ने कही थी, नहीं कही थी, फिर कही थी तो याद कैसे रखी, फिर वैसे के वैसे कैसे लिखी गई, किसको इतनी ठीक ढंग से एक बार सुनने के बाद में याद था, ये सवाल उठाने में ज़्यादा मतलब नहीं है। वो उपलब्ध है, लिखित फॉर्म में उपलब्ध है। और महाभारत व्यास ने लिखा है, ये दो चीज़ें हमारे लिए काफ़ी।